भारत माता की बंदे चत्रबती सिवाजी महराज की लोक सभा चुनाओ 2024 के प्रथम चरण की मद्दान के लिए आईउजी ताज की सभा में इस पारलेमेंटरी कंस्टेंसी के खासदार भारते जन्ता पार्टी और स्योगी दोनों के प्रत्यासे सिरामदास तड़स जे आज केस कारिक्रम में पस्तित महराष्ट सरकार के मंत्रे सिसुबोत मोते जी असोक सिंदे जी आमदार सिसमीर कुनाकबार जी पंकज भोयर जी प्रताप अडशर जी मंच परुपस्तित भारती जन्ता पार्टी के जिलात भ्यक्स सिसुनील कपाड़ जी प्रदेश सचिव सर्ताताई लोकसभा परमोक और अन्य भारती जन्ता पार्टी और सहयोगी दलों के सभी हमारे पदादिकारिकार्ण भारी संख्या में इस हिंगन घाट नगरी में पधारे उपस्तित बैन और भाईयों महान संत भोजाजी महराज की इस पावन धरा को नमन करते भे मैं आप सब का हिर्दे से विनंदन करता हूँ बैन और भाईयों कल से नौ संबत्सर प्रारंब हो रहा है भारती नौ वर्स गुड़ी पाडवा का पावन तेवार मैं आप सब को इस पर्व की हिर्दे से बधाई देता हूँ अपनी सुपकामनाई देता हूँ मैं इस पावन धरा को इसलिए भी नवन करता हूँ कि भारत की आजादी का नित्रुत्व करने वाले राष्टपिता महत्मा गांदी ने वर्धा को अपनी करम भूमी बनाया था और यहां के माध्यम से उस समय उन्होंने देश के अंदर विदेशी हुकूमत को उसकी चूलों को हिलाने के लिए जो अभिहान प्रारंब किया था वो अभिहान महाराष्ट की राष्टवादी जन्ता ने हातों हात ले करके भारत की स्वाधिन्ता को एक नई उचाईयां प्रदान करने में अपना योगदान दिया था बेनोर भाईयों दोहजार चौबीस लोकसभा का चुनाओ चलना है 19 अप्रेल को पहले चर्ण का मद्दान होना है मैं उत्तर प्रदेश से आया हो असी लोक सवासीथ हैं उत्तर प्रदेश में सातों चौड़ों में चुनाओ ने हैं लेकिन हम आश्वस्त हैं उत्तर प्रदेश में और कल में राजस्तान में था राजस्तान में भी यही आस्वस्ती का भाव है उत्तरो दक्षिन हो पूरव हो पस्सिम हो पुरी देश के अंदर एक ही भाव है सबके मन में एक ही भाव है एक ही आस्वस्ति है और संभावता आजादी के बाद पहला जन्नल इलिक्सन है जिसके पेरणाम के बारे में भी जन्ता जनारदन पहले से अवकत है और वह पेरणाम के बारे में अवकत है कि आएंगे तो मोदी ही आएंगे तो मोदी जी ही जनता इस बात के लिए आस्वस्त है मैंने इसलिए भी कहा कि मैं उत्तरब्रदेश से आया हूँ एक छोटी सी घटना मैं आपको बताता हूँ उत्तरब्रदेश में होली का परू बड़े धूमधाम से मनाया जाता है बहुत धूमधाम से मनाये जाता है और हम लोगों ने बिंदावन मतुरा को खोली केले रंगोचो की रूप में चिन्नित किया रंगोचो का आयुजण वहां होता है लेकिन आयुज़ण तो हर जगे होता है खोली के परूपर इस से पहले गाना गाया जाता था वहाँ पर और खास्त तोर पर हमारे इस्टन यूपी में कि होली खेले रग वीरा अवद में होली खेले रग वीरा यानि इसका से था की आयोद्या में प्रभू रामलला होली खेलना हैं और लोक झूमते थे पुरा गाने के साथ जूमते थे गाओं के गाओं लेकिन बहने और भायों 500 वर्सों से अयुद्या में रामलला को किसी ने होली खेलते वें नहीं देखा पहली बार अयुद्या में रामलला ने होली के आयोजन के साथ जुड़ करके पुरे भारत वासियों को नए भारत का दर्सन कराया है और इसलिए तो मैं आस्वस्त हूँ कि अयोत्या में अगर राम लला पांच सो वर्सों के बाद फिर से बिराजमान हो सकते हैं कोई कारण नहीं कि मोदी जी ने दस वर्स में भारत को जो पैचान दी है जो सम्मान दिलाया है जो सुरक्षा दी है जो संब्रिदी दी है गरीब कल्यान के जो कारिकरम किये है इन सब को ध्यान में रखते भे मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि फिर से आएंगे तो बैन और भाईयों यह जो परिवर्तन देश के अंदर दिखाई दे रहा है दुनिया के अंदर दिखाई दे रहा है अज भारत के पासपोर्ड की कीमत बढ़ी है दुनिया के अंदर दुनिया के अंदर भारत के पास्पोर्ट की कीमत बढ़ी है भारत का सम्मान बढ़ा है बड़े गर्व के साथ लोग आज इस बात को मानते हैं कि भारत दुनिया का एक सिर्मौर है लेकिन चौदा के पहले ऐसा नहीं था सीमा ही सुरक्सित हुई है पहले दुस्मन देज भारत की सीमा में गुश्ते थे सीमाओं का दिकर्मन होता रा सरक्मंद कर देती थी अब कोई सीमा का दिकर्मन नहीं करता है मैं तो चार दिन पहले ब्रिटेन के एक प्रतिष्टित समाचार पत्र तक गार्डियन को पढ़ रहा था उसमें उसने एक समाचार प्रकाशित किया था जिसमें उसने का कि पाकिस्तान के अंदर दो वर्स से पहले बीस आतंगबादी चुन-चुन करके दुरदान तातंगबादी चुन-चुन करके मारे गए और इसका सक पाकिस्तान ये मानता है कि सब भारत ने कराया है यानि इसका मतलब जिस पाकिस्तान में मुंबई बिस्वोड के अपराधी वे आतंगबादी चुपे वे हों उस पाकिस्तान में भी अब आतंगबादी सुरक्सित नहीं है अब दुनिया भी इस बात को स्विकार करने लग गई है दुनिया ने भी नातंगबाद को एक समस्या मान लिया है जो लड़ाई भारत की है उस लड़ाई में दुनिया आपके साथ खड़ी है यह चीजें आज पिक्ति हैं कि किस ओर भारत ने जैसे जो किया दुसमन भी अब भारत की सीमाव कर्मन भी नहीं कर सकता और देश के अंदर आतंगबादी गिरो कोई आतंगबाद करने का दुसाहस भी नहीं कर सकता आप देख रहे होंगे न कि कहीं कोई घटना अगर अस्थाने अस्तर पर कोई पटाका भी स्पोर्ट हो जाया है तो पाकिस्तान पहले सफाई देता कि नहीं हमारा हाथ नहीं है बोलता है न और नहीं तो पहले पाकिस्तान सिनातान के बोलता था आज उसको मालूम है अगर ओ करेगा तो मोदी जी का नित्रुत्व में जो सरकार है न ये पाकिस्तान के अंदर घुस करके उनका काम तमाम कर देगी और भारत के अंदर आतंगबाद की जो सबसे बड़ी जड़ थी वो थी कस्मीर में धारा 370 हम एकी नारा लगाते थे ना एक देश में दो प्रधान दो बिधान और दो निसान नहीं चलेंगे नहीं चलेंगे जहां हुए बल्यदान मुखरजी वो कस्मीर हमारा है यही तो नारा लगता था और बेन और भाईयों जो काम 1952 से लेकर के 2014 तक नहीं हो पाया वो काम मोदी जी ने एक जटके में 370 समाप्त करके आतंगबाद की ताबुत में अंतिम कील ठोंकने का काम भी करते है क्या यह काम कोई और कर पाता क्या धारा 370 कोई समाप्त कर पाता तीन तलाक की कुपर्था को कोई रोक पाता और बाबा साब भीमराओं बैटकर जी के पंच तीर्थ का निर्मान कोई और कर पाता क्या यह सब काम तो मोदी जी ने किया है न और इंफ्रस्टक्चर का अभी मैं सुन रहा था यहां के आमदार से कि रामदास जी ने यहां पे लोजिस्टिक का एक बहत्रीन हब बनाया है मैं भी आकी देख रहा था पेन और भाईयों यह काम भी मोदी जी के मित्रत्व में गटकरी जी ने और रामदास जी ने मिलकर के कितना बहत्रीन हो बनाया है हजारों लोगों को नौकरी मिलेगी टांस्पोर्ट को एक नया कारे मिलेगा यहाँ को एक पैचान मिलेगी सीटी को एक पैचान मिलेगी इंफ्रस्ट्रक्चर और बहतर होगा आज हाईवे, रेलवे, मेट्रो आयाईटी, आयाईम, एम्स ट्रिपल आईटी, वर्ड क्लास इन्वस्टीज वन डिस्टिक, वन मेडिकल कॉलेज हर घर नल की योजना ये भी बन रही है और गरीब कल्याण की तो कोई सानी ही नहीं भारत के अंदर असी करोड लोग फिरी मैरासन की सुविधा का लाब पिसले चार वर्स से प्राप्त कर रहे हैं और अगले पांच वर्स तक प्राप्त करेंगे दुनिया के अंदर कहीं नहीं है साथ करोड लोगों को पांच लाख रुपे की आई उस्मान भारत की स्वास्ते बीमा का कवर मिल ला है दुनिया के अंदर कहीं नहीं है बारा करोड अन्यदाता किसानों को प्रधान मंत्री किसान सम्मा निदी का लाब मिला है दुनिया के अंदर कहीं नहीं है अकेले भारत के अंदर है 12 करोड गरीबों के घर में 140 बन गए 10 करोड घरों में उज्जुला योजना का फिरी में LPG का सेलेंडर प्राप्त हो गया है करोड़ों परिवारों को जंधन का एकाउंट मिल गया है करोड़ों नौजवानों के अर्थिक स्वावलंबन के लिए कहीं पे स्टार्ट अप की योजना कहीं पियम विश्वकर्मा की योजना कहीं ओडियोपी की योजना ने एक नई क्रांती की है और बेन और भाईयों पहले चार करोड़ गरीबों को सिर ढखने के लिए पियम आवास योजना का लाब मोदी जी ने दिया और फिर राम लिला को भी एक भब्य आवास अयोद्या में राम मंदिर की रूप में दिया है हुआ है न ये सब काम एक सब हुआ है न आप मुझे बताओ क्या ये तीन तलाग को कॉंग्रेस के लोग समाप्त कर पाते और ये सपना तो सर्देव बाला सहाब ठाकरेची कभी था था न आखिर चत्रपती सिवाजी महराज का हिंद्वी सुराज तो यही था न जो आज देखने को मिला है यही तो था कि हमारा अपना सासन होगा भारत का अपना सासन होगा भारत के अरद्य देवों का सम्मान होगा भारत की बेटियों को सुरक्सा प्राप्त होगी भारत की सीमा को भारत को संब्रिती की नई उचाई तक पहुँचाने का काम करेंगे यही तो कहा था और उसी भाव के साथ आज मोदी जी काम कर रहे हैं भारत को दुनिया की एक वर्ड पावर ग्लोबल पावर की रुपे स्थापित करना चाहती है वह है विक्सित भारत के लिए विक्सित महारास्ट भी चाहिए विक्सित महारास्ट के लिए विक्सित नाकपुर भी चाहिए हर जन्पत को हर गाओं को विक्सित बनाना है आत्म निर्भर बनाना है और इसके लिए सब ससक्त माध्यम कोई बनेगा तो सरकार बनेगी सरकार नेता भी होना चाहिए नीती भी होनी चाहिए और नियत भी होनी चाहिए क्या विपक्स के पास नेता है क्या न नेता है न न नीती है और न नियत ही है यहीं इस्तिती है ना और बैन और भाईयों हमारी सहमती हो सकती है हम लोग सुबोत जी और में दोनों लोग सानसथ थे 1999 में भी साथ साथ थे वह अलग पार्टी से थे मैं अलग पार्टी से था 2004 में भी हम साथ सान सांथ थे यूपी से और राम्दास जी और मैंस मह padet बने हैं मैं सतरीम मैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री गे रूपे मुझे भेज दिया गया और बैनों भाईयों 25 करोड की आबादी है यूपी की आज आप देखो और नहीं को है भाट्रपा की वहार सरकाराने के पहले वहार दूर से तीसे दिन एक बड़ा दंगा होता था करफ्यू लगता paints आज अमने करवी पर त लगा दीया करफ्यू लगता नहीं वह का अब करफ्यूल नहीं लगता है I पिसले साथ वरस में यूप में कोई दंगा नहीं हुआ अनवान करिए यूपी में कोई दंगा नहीं हुआ यहां पर तो आपने देखा ना है हमारे तीन संतों की हत्या कर दी गई थी ए पाल घ़र में और यूपी में कोई भी नहीं कर सकता है उसको मालूम है कोई करे का लुटा टांग देंगे उसको कि बैनोर भाईयों कि पच्चीस करोड की आबादिये और कोई करफ्यू नहीं धूम धड़ाके के साथ कावड यातरा निकलती है वहाँ पर सिव भक्तों की कुड़नों लोग भाग लेते हैं को मैं करणों लोग भाग लेते हैं और यहीं नहीं यूद्या धाम में इस समय राम लेला का दर्शन करने के लिए लाखों सरदालू प्रतिदिनारा है कहीं कोई संकट नहीं और इसलिए बैनोर भाईयों में आया हो देश की जो आवाज है राष्ट की आवाज को महाराष्ट की आवाज के साथ जुड़ जाना चाहिए दोनों आवाज एक होनी चाहिए चत्रपती सिवाजी महाराज का तो यही सपना था और सपने को साकार करने के लिए यही हमारा हिंद्वी सराज है हमारा हर भारत वासी सुरक्सित होगा हम सुरक्सित भी होंगे और संब्रिदी की नई उचाई को भी प्राप्त करेंगे और उसी को प्राप्त करने के लिए आज 2024 एक औसर फिर से हमारे पास आया है देश की आवाज एकी है फिर एक बार फिर एक बार मोधी सरकार फिर एक बार मोधी सरकार और अब की बार 400 पार तो 400 पार के लिए महारास्ट की सभी सीटों पर भारतिय जनता पार्टी सिवसेना और अनसीपी इन तीनों का जो एक गड़वंदन है इस गड़वंदन को एंडी एगड़वंदन के प्रत्यासियों को जीतना होगा उस वापका अस्त्रीबात मिलना होगा भारती जनता पार्टी ने आपके जो वर्तमान में खासदार है सी रामदास जी तरस इनको फिर से प्रत्यासी बना करके आपके बीच उता रहा है और बेनोर भाईयों चुनाओं के दोरान ये मानना कि प्रत्यासी घर घर आए ये कठिन होता है आप सब को रामदास स्वयम बनना पड़ेगा चुनाओं तक 19 अप्रेल तक बनेंगे 26 अप्रेल तक बनेंगे तो बनना पड़ेगा घर घर जाईए एक एक वोट को पार्टी जनता पार्टी और सयोगी दलों के साथ मिल करके एंडिये के प्रत्यासी को विजयी बनाने के लिए आप सब को लगना पड़ेगा और इसके लिए आज मैं आपके पास आया हूं उत्तर प्रदेश से बिशेश रूप से आया हूं सभी लोग सेमत है ना अच्छा मुझे बताओ अयोत्या में रामलला के विराजमान होने के बाद अयोत्या कोई दर्शन करने के लिए गया काफी बड़ी संख्या में गया है लेकिन बहने नहीं गई है आप लोग चले गए है अब चुनाओं के बाद उनको भी दर्शन करने के लिए लेकि आ जाना मुझे पहले से सूचना दे देना वहाँ चिंता की कोई बात ने उत्तर प्रदेश तो अब ऐसे लगता है जैसे प्रवु राम का त्रेता युक का प्रदेश फिर से आ गया हो और ये काम के अलब हच्पा कर सकते है बैन और भाईयों और इसलिए मैं आपके पास आया हूँ आप से